नमस्कार, बहुत स्वागत है आप सभी का। मैं हूं अंजलि सिंह। कूनो नेशनल में बढ़ा चीतों का कुनबा। साउथ अफ्रीका से कूनो पहुंचे बारह चीते, नामीबिया से ये चीते लाए गए हैं। CM Shivraj भी कूनो पार्क पहुंचे, नरेंद्र सिंह तोमर भी कूनो पार्क पहुंचे, भूपेंद्र यादव भी कूनो पार्क पहुंचे हैं। तो तमाम मंत्रीगण इस दौरान कूनो पार्क में मौजूद रहे जब चीते वहां पर पहुंचे। तो यहां पर आपको तस्वीरें कुछ दिखा रहे हैं। अब ये दो तस्वीरें देखिए, जब कूनो लाए गए चीते तो किस तरीके से मंत्रियों को पहुंचने का जो सिलसिला है वो यहां पर शुरू हो गया। मुख्यमंत्री शिवराज सिंह चौहान यहां पर पहुंचे। कूनो पार्क में चीतों को छोड़ा जाएगा। नरेंद्र सिंह तोमर भी पहुंचे यहां पर। तो ये आपको बता दें कि Kuno National Park में अपडेट आ रहा है कि चीते फिलहाल छोड़ दिए गए हैं। बड़ी खबर आपको बता दी कि नामीबिया से लाए गए चीते Kuno National Park में रिलीज कर दिए गए हैं। अब इनको एक महीने तक के लिए क्वारंटीन रखा जाएगा, आइसोलेशन में इनको रखा जाएगा और उसके बाद फिर आ, इनको उन चीतों के साथ शामिल किया जाएगा जो पहले से ही इस Kuno National Park में मौजूद हैं और खुले वातावरण में इस समय घूम रहे हैं। तो बड़ी खबर आपको बता दें, Kuno National Park में चीतों का कुनबा बढ़ गया है। अब चीतों की जो संख्या है वो 20 हो गई है। 12 चीते आज आ गए हैं। 17 सितंबर को 8 चीते लाए गए थे। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी की ओर से खुद यहां पर ग्वालियर पहुंचकर और इन चीतों को रिलीज किया गया था, इन चीतों को छोड़ा गया था। और अब देखिए, भारत के लिए बहुत ही गर्व की बात है कि चीतों का कुनबा लगातार बढ़ा है और ऐसे में अब इनकी जो संख्या है वो लगातार बढ़ती हुई दिखाई दे रही है। 20 हो गई है चीतों की संख्या। पर्यटकों के लिहाज से बेहद ही ये खास खबर, जब चीता चीता यहां पर पहुंच चुके हैं और चीतों को देखने के लिए पर्यटक काफी उत्साहित भी नजर आते हैं। और ऐसे में चूंकि ये प्रजाति लगातार विलुप्त होती जा रही थी, विलुप्त हो ही गई थी, ऐसे में प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी की ओर से यहां पर ये पहल की गई और दक्षिण अफ्रीका से, नामीबिया से दरअसल ये चीते जो हैं वो लाए गए हैं। कल विशेष विमान के जरिए इन चीतों को नामीबिया से उड़ान भरने के बाद ये चीते जो हैं वो पहुंचे भारत की धरती पर आज और ग्वालियर पहुंचे चीते। उसके बाद ग्वालियर से सीधे विमान के जरिए, विशेष विमान के जरिए कूनो में जो पांच हेलीपैड बनाए गए हैं उनमें इनको उतारा गया और वहां मुख्यमंत्री शिवराज सिंह चौहान पहुंचे, जिसके बाद इन चीतों को रिलीज किया गया। तो आपको बता दें कि चीते फिलहाल Kuno National Park में छोड़े जा जा चुके हैं और ऐसे में मुख्यमंत्री शिवराज सिंह चौहान की ओर से भी यहां पर चीतों को रिलीज किया गया। और अब आपको बता दें कि तमाम जो एक्सपर्ट्स की टीम यहाँ पर मौजूद है वो विशेष तौर पर चीतों का ध्यान रखेगी और चीतों को ध्यान रखने के साथ ही उनके खान पान का भी ध्यान रखा जाएगा, उनके हेल्थ का ध्यान रखा जाएगा और इस एनवायरनमेंट में चीते सही से रहें, कोई इन्फेक्शन उनको ना रहे, इस बात का विशेष तौर पर ध्यान रखा जाएगा। हालांकि जो आठ चीते सितंबर के महीने में आए वो सभी चीते फिलहाल स्वस्थ हैं और इस समय खुली हवा में सांस वो ले रहे हैं। Kuno National Park में लगातार वो विचरण कर रहे हैं, इधर से उधर वहां पर रह रहे हैं। लेकिन बाकी जो बारह चीते आ जाए हैं उनको एक महीने के लिए विशेष निगरानी में रखा जाएगा, क्वारंटीन उनको रखा जाएगा। तो पर्यटकों के लिहाज से बेहद ही ये खास खबर, बेहद ही अच्छी खबर भारत के लिहाज से एक खास खबर है कि अब चीतों का कुनबा लगातार बढ़ रहा है। बीस चीते अब हो चुके हैं Kuno National Park में और ऐसे में आगे भी अब इनका कुनबा बढ़ता हुआ दिखाई देगा। तो क्वारंटीन बाड़ों में छोड़े गए हैं चीते, तो देखिए इनको क्वारंटीन कर दिया गया है और अब एक महीने तक बताया गया है, समय ये निर्धारित हुआ है कि तकरीबन एक महीने तक इनको क्वारंटीन ही रहना होगा, जहां पर इनके खाने पीने का ध्यान रखा जाएगा और इनके हेल्थ का ध्यान रखा जाएगा। और ये भारत की धरती पर चूंकि कदम रख चुके हैं, Kuno National Park में इनको छोड़ दिया गया है और उसके बाद वहाँ पर आइसोलेशन जो वार्ड बनाया गया है, यानी कि क्वारंटीन जो रूम बनाया गया है उसमें इनको रखा जाएगा, क्वारंटीन इनको रखा जाएगा, आइसोलेशन वार्ड में इनको रखा जाएगा, जहां पर विशेष निगरानी रखी जानी है एक्सपर्ट्स की टीम की ओर से। दक्षिण अफ्रीका से ही एक्सपर्ट्स की टीम दरअसल यहां पर आई है। बताया जाता है कि चीता जो है वो ह्यूमन फ्रेंडली रहता है और ये बाकी जितनी भी प्रजातियां हैं उन सब से थोड़ा सा अलग होता है और ये इंसानों के साथ जल्दी घुल मिल जाता है और उन पर अटैक नहीं करता है। यही वजह है कि पर्यटकों के लिए काफ़ी ज़्यादा ये उत्साह कर देने वाली खबर है कि वो अच्छे से दीदार इनका कर सकेंगे। तो चीतों को बाड़े में फिलहाल छोड़ दिया गया है, उन बाड़ों में छोड़ा गया है, क्वारंटीन इनको रखा जाएगा और उसके बाद फिर Kuno National Park के बड़े यहाँ पर बाड़ों में इनको रखा जाएगा ताकि वहाँ पर भी इनकी हेल्थ का ध्यान रखा जा सके। उसके बाद एक महीने बाद उस पार्क में इनको छोड़ दिया जाएगा। तो केंद्रीय कृषि मंत्री उस दौरान मौजूद रहे, केंद्रीय वन मंत्री भी उस दौरान मौजूद रहे, मुख्यमंत्री शिवराज सिंह चौहान भी मौजूद रहे जब चीतों को छोड़ा गया। अब कुल आपको बता दें कि चीतों की संख्या 20 हो गई है। 12 चीते छोड़ दिए गए हैं, 8 चीते पहले ही छोड़े जा चुके हैं जो कि पूरी तरह से स्वस्थ हैं। और खबर ये भी बीच में आई कि हालांकि उनमें से एक चीता जो है वो उसका स्वास्थ्य जो है वो खराब हो गया था और उसको परेशानी हो रही थी, लेकिन उसके बाद इन चीतों की जो फिलहाल स्वास्थ्य बताया जा रहा है वो फिलहाल ठीक है, अच्छा है। और केंद्रीय कृषि मंत्री नरेंद्र सिंह तोमर उस दौरान मौजूद रहे। वहां पर केंद्रीय वन मंत्री भूपेंद्र यादव भी मौजूद रहे हैं। मुख्यमंत्री शिवराज सिंह चौहान ने खुद इन चीतों को रिलीज किया है। तो कूनो में अब देखिए चीतों की संख्या 20 हो जाएगी जब खुली हवा में ये सांस ले सकेंगे। अभी फिलहाल इनको क्वारंटीन रखा गया है, आइसोलेशन वार्ड में इनको रखा गया है ताकि इनकी हेल्थ का ध्यान रखा जा सके। एक्सपर्ट्स की टीम फिलहाल दक्षिण अफ्रीका से जो आई हुई है वो लगातार सितंबर के महीने से ही यहाँ पर मौजूद है और विशेष निगरानी इनके ऊपर की जा रही है, इन चीतों के ऊपर नजर रखी जा रही है। कभी भी थोड़ी सी भी यहाँ पर चूक होती है, अगर इन्फेक्शन का भी डर यहाँ पर होता है तो ये थोड़ा खतरनाक साबित हो सकता है और यही वजह है कि लगातार एक्सपर्ट्स चीतों के ऊपर नजर रखे हुए हैं। तो CM Shivraj सिंह चौहान ने चीते फिलहाल रिलीज कर दिए हैं, चीतों को छोड़ दिया है। अब एक महीने बाद ये पार्क में, Kuno National Park में खुद घूम सकेंगे, लेकिन एक महीने तक हालांकि इनको क्वारंटीन ही रहना होगा। विनोद हमारे सहयोगी लाइव जुड़ गए हैं, सीधा उनका रुख करते हैं। विनोद, चीतों को रिलीज कर दिया गया है, अब कुछ दिनों के लिए भले ही इनको क्वारंटीन रहना होगा, निगरानी एक्सपर्ट्स इनके ऊपर रखेंगे, लेकिन एक महीने बाद, जैसा कि आपने बताया कि एक महीने का समय निर्धारित हुआ है, फिर वो एक महीने बाद बाकी अपने पूरे परिवार के साथ मिल जाएंगे, उन आठ चीतों से मिल सकेंगे जो पहले सितंबर के महीने में लाए गए हैं।
देखिए, एक महीने बाद आ, आ, इनका परीक्षण किया जाएगा कि चीतों का व्यवहार कैसा है, आ, चीतों का स्वास्थ्य कैसा है, क्या वो दूसरे और चीतों के साथ अब घुल मिलकर रह सकते हैं। इन सारी चीजों का एक्सपर्ट जो होते हैं वो परीक्षण करते हैं।
जी।
आ, ऐसा नहीं है कि एक महीने बाद तुरंत इनको आ, खोल दिया जाएगा और ये बाढ़ छोटे बाड़े से बड़े बाड़े में, बड़े बाड़े से फिर खुले जंगल में आ जाए, ऐसा नहीं है। परीक्षण होगा, परीक्षण के बाद ये तय किया जाएगा कि जो दस चीते हैं उसमें कितने ऐसे चीते हैं जो बड़े बाड़े में जाने लायक है।
हम्म।
कई बार एक महीने में सारे चीते हैं वो वातावरण में नहीं ढल पाते, वक्त लगता है।
हम्म।
तो जैसे जैसे वातावरण में ढलते जाएंगे वैसे वैसे इन चीतों को छोटे बाड़े से बड़े बाड़े में शिफ्ट किया जाएगा और जो बड़े बाड़े में पहले से रह रहे हैं उनको फिर आ, खुले जंगल में छोड़ दिया जाएगा।
हम्म।
जो पहले के आठ चीते जो आए हैं आ, वो धीरे धीरे अब उनकी बारी आ गई है कि उनको छोड़ दिया जाए और वो खुले में यहाँ पर रफ्तार भरते हुए नजर आएंगे।
हम्म।
मैं बता दूं, मेरे पीछे की जो आप तस्वीर देख रही होंगी, बड़ी बड़ी ऊंची ऊंची पहाड़ियां दिखाई दे रही हैं। इन पहाड़ियों में देखिए, ये सारी पहाड़ियां हैं, ये कूनो नदी के इर्द गिर्द बनी हुई हैं और जब चीते इन पहाड़ियों पर ऊपर चढ़ते हैं रफ्तार में तो वहां से ऊपर चढ़कर ये देख सकते हैं कि इनका शिकार कहाँ मिलेगा।
हम्म। हम्म।
चीते की ये खासियत होती है कि वो सबसे ऊपर बैठता है और ऊपर बैठ के वो चारों तरफ निगरानी करता है कि उसे आ, किस दिशा में जाना है, उसे किस जानवर का शिकार करना है, आ, क्योंकि ये जो पूरा इलाका है ये चीतों के लिए आ, काफी अनुकूल बताया जाता है। यहाँ भरपूर उनके लिए आ, खाने के, पीने के और आ, रफ्तार भरने के, घूमने के इंतजाम हैं। इसीलिए हम ये देख रहे हैं कि पहले आठ चीते थे, आठ से अब उनका कुनबा बढ़कर बारह और शामिल हो गए तो बीस हो गया है।
हम्म।
तो बीस चीतों के बाद ये उम्मीद की जा सकती है कि वह आने वाले साल में इनका परिवार और बड़ा होगा और परिवार बड़ा होगा तो फिर धीरे धीरे चीतों की संख्या बढ़ने लगेगी।
बिल्कुल।
जो टाइगर स्टेट था वो टाइगर स्टेट से अब चीता भी मध्य प्रदेश की पहचान बनने लगेंगे।
बिल्कुल बिल्कुल विनोद, और ऐसे में इनकी संख्या भी लगातार उम्मीद यही की जा रही है कि आने वाले एक समय में इनकी जो संख्या है वो बढ़ जाए। ऐसे में एक और चीज आपसे समझना चाहूंगी, जो चीते आज यहाँ पर लाए गए हैं, जो भारत की धरती पर जिन्होंने कदम रखा है, उनकी उम्र कितनी बताई गई है, कितने कितने उम्र के ये चीते हैं?
देखिए, अलग अलग उम्र के हैं, कुछ इसमें चीतों के बच्चे भी हैं क्योंकि एक परिवार भी है, कोई चीता दो साल का है, कोई तीन साल का है, इस तरह से अलग अलग उम्र के चीते हैं। क्योंकि जो बारह चीते हैं वो सब एक उम्र के नहीं हैं, बल्कि एक जो फैमिली है उसमें उनके पेरेंट्स हैं और दो उनके बच्चे भी हैं। जो अलग चीते हैं उनकी भी उम्र अलग अलग है। तो चीतों का जो पूरा व्यवस्था और इनके खान पान और देखरेख की है वो सब उम्र के अनुसार ही है। किस चीते के बच्चे को या जो कंप्लीट अपनी एज पूरी कर चुका है उसे क्या खाने में दिया जाए, तो ये बहुत सारी ऐसी चीजें हैं जिनको जो विशेषज्ञ हैं, जो जानकार हैं, जो वन्य प्राणी विशेषज्ञ हैं, वो इस पर निगरानी रखते हैं, वो इस पर गौर करते हैं।
हम्म।
पिछली बार जो चीता आए थे उनको भी हमने देखा था, उनको भी बड़े एक्सपर्ट्स की निगरानी में रखा गया था लंबे समय तक, जब तक वो माहौल में नहीं ढल गए थे।
बिल्कुल।
और बिल्कुल वैसा ही अनुकूल वातावरण और माहौल में जब तक ये नहीं ढल जाएंगे तब तक ये, ये भी निगरानी की में रहेंगे विशेषज्ञों की।
हम्म बिल्कुल। और ऐसे में चूंकि भारत के लिहाज से भी, और लेकिन अगर बात पर्यटकों की की जाए तो पर्यटक कब तक इनका दीदार कर पाएंगे विनोद, क्या इसके बारे में कोई जानकारी? चूंकि बेहद ही उत्साह के साथ पर्यटक इंतजार कर रहे हैं कि आखिरकार वो पहुंचेंगे Kuno National Park में, जंगल में पहुंचेंगे और सफारी के दौरान इनका दीदार कर पाएंगे।
देखिए, जो चीतों के जानकार हैं, जो वन्य प्राणी विशेषज्ञ हैं, उनसे जब हमारी बात हुई थी कि आ, कैसे चीतों तक चीतों का दीदार हो पाएगा, तो उनका ये मानना था कि चीते जब बाड़े से खुले में छोड़े जाएंगे तो फिर उनके व्यवहार पर नजर रखी जाएगी कि वो कहाँ कितना दौड़ते हैं, कितना एरिया कवर करते हैं, कहाँ तक जाते हैं।
हम्म।
धीरे धीरे जब इस बात में ढल जाएंगे, इस माहौल में ढल जाएंगे, वो रफ्तार भरने लगेंगे, फिर सैलानियों के लिए आ, बहुत कम संख्या में इसे खोल दिया जाएगा, लेकिन कब खोला जाएगा ये अभी तय नहीं है।
हम्म।
आ, ये सारे निर्णय पूरी की पूरी जो विशेषज्ञों की समिति है वो तय करती है कि चीतों का व्यवहार कैसा है। कहीं ऐसा तो नहीं है कि वो मानव के प्रति अटैकिंग हो जाए। हालांकि चीते के नेचर ये बताया जाता है कि वो मनुष्य प्रजाति पर हमला नहीं करता।
बिल्कुल।
आ, ऐसे में आ, इनका व्यवहार आ, की निगरानी रखना और इनकी रफ्तार पे निगरानी रखना, ये बहुत सारी ऐसी चीजें हैं, उनके स्वास्थ्य पे निगरानी रखना कि बाड़े के बाद जब चीता खुले जंगल में दौड़ेगा, इस ऊंची ऊंची पहाड़ियों पर चढ़ेगा और देखेगा तो उसका व्यवहार कैसा रहता है, उसके बाद सैलानियों के लिए इसे खोला जाएगा।
हम्म। हम्म।
आ, क्योंकि जाहिर सी बात है अचानक सैलानियों के लिए अगर आदेश जारी कर दिया तो बड़ी संख्या में पूरा के पूरा देश यहाँ दिखाई देने लगेगा। अभी तो सबको ये मालूम है कि Kuno National Park में अभी नहीं जा सकती।
हम्म।
चूंकि ऐसा इसलिए कहा जा सकता है कि भारत में केवल Kuno National Park ही एक ऐसा पार्क है जहाँ चीतों का दीदार किया जा सकता है और देश बहुत बड़ा है, बड़ी संख्या में लोग यहाँ की ओर रुख करेंगे, घूमेंगे, क्योंकि ये देखने में आता है कि ये पूरा जो टूरिज्म सर्किट है, एक ग्वालियर है, ग्वालियर के थोड़ा और आगे जाते हैं तो आगरा है, आगरा के और आगे दिल्ली, फिर झांसी, तो पूरा की पूरा सर्किट है जो खजुराहो से जुड़ा हुआ है, ये टूरिज्म के एरिया में आता है।
हम्म। हम्म।
ऐसे में कूनो अपने आप में एक बड़ी उपलब्धि हासिल कर चुका है। तो जब भी कोई सैलानी यहाँ पर आएंगे तो वो कूनो में आकर चीतों का दीदार जरूर करना चाहेंगे।
हम्म।
इसलिए ये जरूरी है कि जब तक शासन का आदेश नहीं हो जाता सैलानियों के लिए, तब तक वहां कोई भी प्रवेश नहीं कर सकता और किसी को भी जाने की अनुमति नहीं होगी।
हम्म, बिल्कुल विनोद, लेकिन बाकी जो आठ चीते जो सितंबर के महीने में छोड़ा गया है उनको, उनकी फिलहाल कैसी स्थिति बताई जा रही है, कैसी हालत बताई जा रही है और क्या कैसा उनका स्वास्थ्य है?
देखिए, जो आठ चीते आए थे उस समय सबसे ज्यादा निगरानी रखने का उन पर फोकस किया गया था और सबसे ज्यादा वो निगरानी में थे, क्योंकि वो पहले ऐसे चीते थे जो भारत की भूमि पर आए थे, जो कूनो में आए थे। तो उन पर निगरानी रखना और उनकी देखभाल करना, उनके वातावरण में ढलने के व्यवहार का रेगुलर स्टडी करना, अध्ययन करना, ये सब बहुत जरूरी था। जब एक महीना गुजर गया तो फिर से एक बार उनके व्यवहार का निरीक्षण किया गया। कुछ चीतों को डेढ़ महीने बाद तो किसी को दो महीने बाद छोटे बाड़े से बड़े बाड़े में शिफ्ट किया गया।
हम्म।
अभी जितने भी आठ चीते पहले आए थे वो स्वस्थ हैं, वो अब यहाँ के माहौल में, वातावरण में ढल चुके हैं और वो एक तरह से अपने परिवार की तरह रह रहे हैं सभी मिलजुल कर।
हम्म।
खुशी की बात यह है कि चीतों का इस माहौल में ढलना बेहद जरूरी था। शुरुआत में आशंकाएं जरूर ऐसी लग रही थी क्योंकि यहाँ चीतों के अनुकूल माहौल होगा कि नहीं होगा, कहीं वो सरवाइव कर पाए कि नहीं कर पाए, कहीं किसी चीते की तबीयत खराब ना हो जाए, इस तरह के सवाल तमाम लोगों के मन में उठ रहे थे।
हम्म।
लेकिन जो विशेषज्ञ हैं, जो नामीबिया और अफ्रीका से टीम आई थी, उन्होंने पूरे शोध के बाद ही एमओयू साइन किया और उसके बाद चीते भारत भेजने को वो राजी हुए। अभी फिलहाल जो बताया गया है कि वो चीते सभी स्वस्थ हैं और धीरे धीरे ये भी जब यहाँ के माहौल में ढल जाएंगे तो ये चीते भी उन्हीं की तरह यहाँ चहलकदमी करते हुए दिखाई देंगे और रफ्तार भरेंगे।
हम्म, बिल्कुल बिल्कुल सही कहा आपने। और ऐसे में एक्सपर्ट्स के जो चूंकि आज जो बारह चीते आए हैं, एक्सपर्ट्स की ओर से क्या कहा गया है कि चूंकि कल उन्होंने उड़ान भरी दक्षिण अफ्रीका से, नामीबिया से उन्होंने उड़ान भरी और उसके बाद कई घंटों का ये सफ़र रहा, तो क्या उनको खाने पीने के लिए जो है वो दिया गया है, क्या उनको किसी तरीके का यहाँ पर चूंकि ये कहा जाता है कि खुद से ही चीते जो हैं वो शिकार करते हैं, लेकिन अभी ऐसा पॉसिबल है नहीं, तो ऐसे में क्या व्यवस्थाएं की गई हैं?
देखिए, मैं बता दूं, चीते जब आ, भारत आने के लिए तैयार थे आ, तो उस समय जो एक्सपर्ट्स हैं वो वहाँ चीतों को भोजन देना बंद कर देते हैं, आ, क्योंकि ट्रेवलिंग के दौरान चीतों की तबीयत खराब होने की आशंकाएं रहती हैं। ऐसे में दो दिन पहले बताया गया कि दो दिन पहले से उनको कुछ दिया नहीं जाता, जो जरूरी होता है सिर्फ वही विशेषज्ञ उनको खिलाते हैं। उसके बाद फिर जब वो ग्वालियर में लैंड किए, लंबा सफर करने के बाद, तो ग्वालियर में फिर उनका एक बार मेडिकल परीक्षण किया गया। डॉक्टरों ने, विशेषज्ञों ने ये देखा कि चीतों की व्यवहारिकता इस समय कैसी है। उसके बाद फिर जब उन्हें हेलीकॉप्टर में शिफ्ट किया गया यहाँ Kuno National Park में लाने के लिए, तो तब भी एक टीम जो होती है वो भी उन पर निगरानी रखती है, क्योंकि दोनों की ट्रेवलिंग में काफ़ी फर्क होता है।
हम्म। हम्म।
जब फ्लाइट आती है तो फ्लाइट स्मूथली चलती है और हेलीकॉप्टर जब चलता है तो हेलीकॉप्टर हिलता है, तो ऐसे में चीतों को कहीं किसी प्रकार की तकलीफ ना हो, इसका बहुत ज़्यादा ध्यान रखने की जरूरत है। अब यहाँ Kuno National Park में आने के बाद उन्हें थोड़ी देर बाद कुछ खिलाने के लिए दिया जाएगा। चूंकि डॉक्टरों की टीम होती है, जितना जरूरी होता है उतना दिया जाता है। पहले जब चीते आए थे तो याद होगा आपको कि उस समय थोड़ा सा कोरोना की आशंकाएं नजर आ रही थी सितंबर के महीने में, आ, उनको वैक्सीनेशन भी किया गया।
बिल्कुल।
और सबसे बड़ी बात तो ये कि इस इलाके के, कूनो इलाके के जितने भी एनिमल्स थे, चाहे वो डॉग हो या अन्य वन्य प्राणी हो, उन सभी को वैक्सीन लगाई गई। आ, वैक्सीन लगाने के बाद आ, फिर उनका परीक्षण किया गया कि हाँ वैक्सीन ठीक है। आ, बाकी अगर चीतों के साथ अगर ये ऐसे जानवर संपर्क में आते भी हैं, चीता अगर किसी का शिकार करता भी है तो बीमार ना हो जाए, इसलिए ये जरूरी समझा।
हम्म
और इन चीतों के आने से पहले भी यही प्रक्रिया का पालन किया गया है।
हम्म बिल्कुल। और ऐसे में अगर आज की हम बात करें तो जब इनको छोड़ा गया, विनोद, मुख्यमंत्री शिवराज सिंह चौहान जब इनको रिलीज कर रहे थे तो उस दौरान क्या बिहेवियर उनका नोटिस किया गया, क्या वो गुस्से में थे, क्या चीजें नोटिस हुई?
देखिए, अभी ये जानकारी नहीं मिल पा रही है अंदर से, चूंकि अभी जहां चीते हैं वहां तक हर कोई नहीं पहुंच सकता।
हम्म।
लेकिन ये जरूर बताया गया है कि मुख्यमंत्री जी ने चीते रिलीज कर दिए हैं और उनकी फोटोग्राफी, वीडियोग्राफी भी की गई है। थोड़ी देर बाद ये सारी तस्वीरें हमारे दर्शक हमारे चैनल पर देख सकते हैं।
बिल्कुल।
व्यवहार चूंकि चीतों का थोड़ा सा अलग हटके होता है, जैसे पिछली बार हमने चीतों का देखा था, वो जब उनको अपने उसमें से निकाला गया था पिंजरे में से, तो आसानी से वो बाहर नहीं निकले थे।
हम्म। हम्म।
थोड़ा सबसे पहले उन्होंने गर्दन निकाली थी, गर्दन निकाल के उन्होंने देखा कि ये किस जगह आ गए, कहाँ आ गए।
हम्म।
फिर उन्होंने दो कदम बढ़ाए, फिर एक चीता बाहर गया, फिर उस, उनके पीछे पीछे दूसरा चीता आया। तो ऐसा ही लगभग इन्हीं चीतों के साथ होगा, क्योंकि माहौल बदलता है, कहीं दिन कहीं रात में थोड़ा सा अंतर होता है, हवा अलग होती है, वातावरण अलग होता है, जगह बदल जाती है।
हम्म। बिल्कुल सही कहा आपने, वातावरण अलग होता है और माहौल अलग होता है।
सबसे ज्यादा।
हालांकि थोड़ा सा समय ज़रूर लगेगा इन चीतों को थोड़ा सा घुलने मिलने में, लेकिन एक्सपर्ट्स की टीम, ये अच्छा है कि एक्सपर्ट्स की टीम उनके साथ मौजूद है और निगरानी पूरी रखी जा रही है। बहुत शुक्रिया विनोद आपका जुड़ने के लिए।